आइए जी, अब हम लोग audit and assurance skill level का chapter number two as per the study kit revise करने जा रहे हैं, rules and regulation related to audit. इससे पहले हम लोग चैप्टर वन रिवाइज कर चुके हैं, उम्मीद करता हूँ आपने वो रिवीजन वीडियो देखी है, नहीं देखी है तो वो रिवीजन वीडियो देख लीजिएगा। मैं एक प्लेलिस्ट बनवा देता हूँ, उसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। इन सारी वीडियोस के साथ आपको बहुत सारी गाइडेंस वीडियोस और दी गई हैं, कैसे प्रिपेयर करना है ए को, कैसे सिक्सटी मार्क्स आपने स्कोर करने हैं ए के अंदर, वो गाइडेंस वीडियोस भी ज़रूर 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 देखिएगा। एंड येस, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आप लोग अपनी ACCA की किसी भी लेवल की क्लासेस लेना चाहते हैं तो do visit learn ninety one dot com. वहाँ पे आपको सबसे कम से कम प्राइस पे ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यू एडिशन के साथ आपको हम लोग क्लासेस प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं। तो आप learn ninety one dot com visit कर सकते हैं, सारे लेवल की क्लासेस वहाँ पे अवेलेबल हैं ACCA की, इवन आपकी रजिस्ट्रेशन फीस भी हम लोग बेयर करते हैं। आ जाइए अब चलते हैं rules and regulation related to audit. छोटा सा चैप्टर है, इस चैप्टर को कायदे से आपको सबसे एंड में करना चाहिए। रिवीजन वीडियो पहले इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चे इन चैप्टर को छोड़ के चले जाते हैं। और चैप्टर नंबर वन टू थ्री फोर जो है ना, इसमें से आपके सेक्शन ए यानी जो आपके थर्टी मार्क्स वाला सेक्शन है जिसमें आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आते हैं, उसमें काफ़ी ज़्यादा वेटेज आ जाती है। तो इसलिए मैं इन चैप्टर्स की रिवीजन वीडियोस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। Now rules and regulation related to auditing. देखिए, सबसे पहले Audit की, Audit के लिए रूल्स एंड रेगुलेशन की जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि बहुत सारे Audit फेलियर्स हो रहे थे, बड़े-बड़े Audit फेलियर्स हो रहे थे, यानी Audit करने के बाद भी ऐसी मिसस्टेटमेंट्स, ऐसी फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज निकल के आ रही थी जो Audit में पकड़ी जानी चाहिए थी। इसी के चलते नेशनल और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सेटर्स और रेगुलेटर्स, जैसे कि आपका इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ अकाउंटेंट्स की बात करूं, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सेटर है, उसके अंदर आई ए ए एस भी आता है, करेंगे अभी चर्चा। या फिर इंडिया की बात करूं तो institute of chartered accountants of India है, या यूके की बात करूं तो एफ आर सी है। ये सारे लोगों ने मिलके इन तीन पिलर्स को बनाया, इन तीन चीज़ों के ऊपर काम करना शुरू किया। एक तो Audit प्रोफेशन में हार्मोनाइजेशन होनी चाहिए, यानी सब लोग एक तरीके से काम करें, क्वालिटी ऑफ Audit मेंटेन होनी चाहिए, और साथ-साथ में एथिक्स के साथ जो है वो काम होना चाहिए। हाँ जी, साथ-साथ में एथिक्स के साथ जो है वो काम होना चाहिए। फ़ोन को मैं डाल रहा हूँ साइलेंट पे, कहीं बीच में बज गया तो गड़बड़ हो जाएगी। आइए, फिर बोला गया कि अब इन चीज़ों को अचीव करने के लिए हार्मोनाइजेशन, Audit क्वालिटी और adherence to ethical code of conduct को अचीव करने के लिए ऑडिटर्स को इन तीन चीज़ों को फॉलो करने की ज़रूरत है। जो आपका कंट्री का कॉर्पोरेट लॉ है, जैसे कि इंडिया की बात करूँ कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह, यूके में अलग है, हर कंट्री में अलग है, और जो आपके स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग है और जो कोड ऑफ एथिक्स है, यानी कि एक ऑडिटर अगर इनको फॉलो करे ढंग से तो डेफिनेटली वो अपने काम में हार्मोनाइजेशन, Audit क्वालिटी और एडहेरेंस टू एथिकल नॉर्म्स लेके आ जाएगा। अब Audit से लेके कुछ लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं, जैसे कि कौन सी कंपनी को Audit करवाना है, ऑडिटर की एलिजिबिलिटी, क्वालिफिकेशन, डिस्क्वालिफिकेशन क्या है, ऑडिटर का अपॉइंटमेंट, रेजिग्नेशन और रिमूवल को लेके कुछ अपने पास चीज़ें हैं, और साथ साथ में rights and duties of the auditor.
तो अगर अब हमें इन टॉपिक्स को पढ़ना है और ये सारी बातें, एक बात मैं आपको बोलूँगा, बहुत ध्यान सुनिएगा, ये सारी बातें बहुत जेनरिक तरीके से हमने पढ़नी है। हम किसी कंट्री स्पेसिफिक का कोई कॉर्पोरेट लॉ यहाँ पे नहीं पढ़ रहे हैं। इंडिया और अगर मैं यूके की बात करूँ तो बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस हो सकते हैं इन सब चीज़ों में, राइट। तो आपने कुछ इनको ना बस इनको समझना, एक बेसिक माइंडसेट डेवलप करना है। मैं बोलूँगा rather than reading the law we are reading the principles, कि किन प्रिंसिपल्स के बेसिस पे जो है Audit काम करता है। तो सबसे पहले कौन सी कंपनीज को जो है Audit की जरूरत पड़ती है, जन कौन सी नेचर ऑफ एंटिटी को Audit की जरूरत पड़ती है। जनरली स्पीकिंग जो कंपनी फॉर्मेट में काम कर रहे हैं या किसी और तरह की लिमिटेड लाइबिलिटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जहाँ पे कंपनी का पैसा इन्वॉल्व है, जिससे पूरे देश की इकॉनमी पे इंपैक्ट आ सकता है, ऐसी कंपनीज को Audit करवाना मैंडेटरी कर दिया जाता है। ओके, इंडिया की बात करूँ तो सारी कंपनीज के लिए मैंडेटरी है। यूके की बात करूँ तो कुछ टर्नओवर बेस्ड एग्जेम्पशन हो सकती है, हो सकता है आपने कॉर्पोरेट लॉ में पढ़ा हो, right. So generally company law, generally companies and limited liability organisations are required to get their accounts audited. कुछ कंपनीज को उनके टर्नओवर के बेसिस पे एग्जेम्प्ट किया जा सकता है because of the following reason. This is important from exam point of view. एक बात और बता दूं कि इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताता रहूंगा कि एग्जाम में इस चैप्टर से क्या-क्या चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं, तो वीडियो पूरी एंड तक देखिएगा। और अभी तक लाइक किया है कि नहीं किया, किया है कि नहीं किया, नहीं किया तो लाइक करो भाई, आ जाओ लीजिए। देन इसके बाद लैक ऑफ, सबसे पहले क्यों हम छोटी कंपनी को जो है वो, अ, एग्जेम्प्ट कर देते हैं, lack of value addition from audit, मतलब Audit से जो फ़ायदा मिलता है हो सकता है वो छोटी कंपनीज को ना मिले, वहाँ पे इतने कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें ही नहीं है, सिंपल सिंपल अकाउंट्स है, सिंपल सिंपल चीज़ें हैं, इसलिए। Owner manager are the same. देखिए फ्रॉड कहाँ पे हो सकता है, जहाँ पे ओनर और मैनेजर डिफरेंट हो, यानी कि शेयर होल्डर अलग हैं, डायरेक्टर्स अलग हैं, तो वो एक दूसरे के अगेंस्ट सोच सकते हैं। जब ओनर मैनेजर सेम है तो एक दूसरे के अगेंस्ट कैसे सोचेंगे। No major impact on the wider economy, छोटी सी कंपनी अगर फेल हो भी गई या कुछ गड़बड़ हो भी गई तो इकॉनमी पे कोई ज़्यादा इंपैक्ट नहीं डाल पाएगी। Then fee and business disruption, audit की फीस हो सकता है बहुत ज़्यादा हो, बिजनेस उससे बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो रहा हो। जब देखिए Audit करवाया जाता है ना, तो Audit की एक डिसएडवांटेज बताई जाती है कि वो डिसरप्ट कर देता है बिजनेस को। डिसरप्ट कर देता है मतलब कहीं ना कहीं बिजनेस को वो हार्म करता है, बिजनेस को वो चोट पहुंचाता है, कुछ ना कुछ बिजनेस में इरेगुलरिटी आ जाती है। कैसे? देखिए आपका बिजनेस चल रहा है रेगुलर, वहाँ से ऑडिटर आके बैठ रहा है तो आपका बिजनेस डिस्टर्ब होगा, आपका स्टाफ से वो सामान मांग रहा है, चीज़ें मांग रहा है, तो बिजनेस डिस्टर्ब होगा। इसलिए ये भी बोला जाता है कि छोटी कंपनीज को इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, उनसे फीस ज़्यादा होगी, डिसरप्शन भी ज़्यादा होगी, Audit के बेनिफिट कम होंगे और नुकसान ज़्यादा होंगे। आइए ना, हु नीड्स एन Audit. देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। मैंने बोला कि भाई हो सकता है कुछ कंपनीज को टर्नओवर के बेसिस पे या किसी और किन्हीं और फैक्टर्स के बेसिस पे एग्जेम्पशन दे दी जाए, लेकिन वो एग्जेम्पशन छोटी कंपनी चाहे टर्नओवर उसका कम हो उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगी अगर वो किस में है, रेगुलेटेड सेक्टर में है, जैसे कि बैंक्स और अदर कंपनीज इन, इन, इन फाइनेंस रिलेटेड और प-, पब्लिक फाइनेंस में जो है, जो लेंडिंग के बिजनेस में है, इंश्योरेंस के बिजनेस में है, ये सब रेगुलेटेड सेक्टर्स होते हैं। इन कंपनीज पे टर्नओवर के हिसाब से भी एग्जम्पशन जो है वो अप्लाई नहीं होगा। लीजिए, एंड लिस्टेड कंपनी को हमेशा अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या कराने हैं, Audit, क्यों? पब्लिक इंटरेस्ट इन्वॉल्व है। नाउ ऑडिटर कौन बन सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात। सबसे पहले वो किसी रिकग्नाइज सुपरवाइजरी बोर्ड का मेंबर हो, जैसे कि ACCA एक रिकग्नाइज सुपरवाइजरी बोर्ड है, राइट, तो आप उसके मेंबर हैं और आप उनके रूल्स के हिसाब से, ACCA के रूल्स के हिसाब से आप जो है क्वालिफाइड हैं to, uh, to be a member of that, uh, supervisory board. तो अगर आप ऐसा करते हैं तो आप ऑडिटर बन सकते हैं, या फिर डायरेक्टली आपको स्टेट ने यानी कि गवर्नमेंट ने अलाउ कर दिया हो तो आप ऑडिटर बन सकते हैं। ऑडिटर किस किस तरह की ऑर्गेनाइजेशन में काम कर सकता है, मतलब किस किस फॉर्मेट में एक ऑडिटर बन सकता है। फिर देखिए मैंने क्या बोला, this is, this is general discussion and may differ from country to country. तो आप एज अ सोल प्रैक्टिशनर काम कर सकते हैं, आप किसी के साथ पार्टनरशिप में काम कर सकते हैं, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप में काम सक-, कर सकते हैं, या इवन कई कंट्रीज़ में कंपनी बना के भी आप लोग ऑडिटर बन सकते हैं। इंडिया की बात करूं स्पेसिफिकली तो इंडिया में कंपनी बना के आप लोग ऑडिटर नहीं बन सकते, यानी कोई कंपनी ऑडिटर नहीं हो सकती है, राइट। तो अगेन ये कंट्री टू कंट्री डिपेंड करता है, नॉट सो इंपॉर्टेंट टॉपिक। आइए डिस्क्वालिफिकेशन, मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कीजिए इस टॉपिक को। कौन ऑडिटर नहीं बन सकता? कोई कंपनी का ही ऑफिसर और एम्प्लॉय है, इंडिपेंडेंस हर्ट हो रही है। पर्सन हैविंग बिजनेस और personal connection with the company, किसी व्यक्ति के कंपनी के साथ बिजनेस कनेक्शन है या पर्सनल कनेक्शन है। पर्सनल कनेक्शन क्या होगा कि मेरा कोई वेल नोन पर्सन जो है वो कंपनी के अंदर काम कर रहा है, मेरा रिश्तेदार जो है वो कंपनी का हेड है, तो वो चीज़ें हो जाएंगी। बेसिक रूल जो ध्यान में रखना है, इंडिपेंडेंस। तो an auditor can not be an employed director of the company, पहले डिस्कस हो गया। An auditor can not be in close relationship with someone who can influence the audit, very important point. देखिए, मैं, मेरे फादर की कंपनी है, या मान लो कि भाई मेरे जीजा जी हैं कंपनी के अंदर, तो मैं इतने क्लोज रिलेशनशिप में अपने जीजा जी के साथ और उनका इम्पैक्ट आ सकता है मेरे Audit पे, तो भाई मैं क्वालिफाई नहीं होऊंगा, मेरे को ऑडिटर मैं वहाँ का नहीं बन पाऊंगा। देन उसके बाद याद रखिएगा, auditors are not allowed to be business partners of the director, यानी कि डायरेक्टर तो ऑडिटर हो ही नहीं सकता, और डायरेक्टर का अगर कोई पार्टनर है वो भी ऑडिटर नहीं बन सकता है। ओके, आइए, who appoints the auditor? Again general rule is shareholders appoints the auditor, right. हाँ, कुछ केस में डायरेक्टर्स ऑफ द कंपनी भी अपॉइंट करते हैं, जैसे कि फर्स्ट ऑडिटर की बात करूं या कैजुअल वैकेंसी की बात करूं। कैजुअल वैकेंसी क्या होती है कि भाई साहब, रेजिग्नेशन दे दिया ऑडिटर ने अपने टर्म खत्म होने से पहले, ऑडिटर की मृत्यु हो गई, ऑडिटर का मन कर रहा है मैं हिमालय की चोटी पे जाके बैठूंगा, तो वो हो गई कैजुअल वैकेंसी, वहाँ पे डायरेक्टर्स अपॉइंट करते हैं। गवर्नमेंट ऑफिशियल्स भी अपॉइंट कर सकते हैं अगर मेंबर और डायरेक्टर अपॉइंट नहीं कर पा रहे हैं within the time prescribed. Tenure, auditor कितने समय के लिए अपॉइंट होता है? पब्लिक कंपनी का one AGM to next AGM और प्राइवेट कंपनी का अंटिल दे आर रिमूव्ड। आ जाइए, देन रिमूविंग दी ऑडिटर। अब देखिए ऑडिटर को रिमूव करना एक बड़ा ही सेंसिटिव इशू है।
अगर ऑडिटर को रिमूवल का प्रोसीजर आसान बना दिया गया तो ऑडिटर कभी भी इंडिपेंडेंट नहीं रहेगा। और ऑडिटर के रिमूव करने का प्रोसीजर का डायरेक्ट इंपैक्ट आता है ऑडिटर के इंडिपेंडेंस पे। अगर ऑडिटर के सर पे हमेशा तलवार लटकी रहेगी, हमेशा तलवार लटकी रहेगी कि भैया तेरे को तो कभी भी निकाल सकते हैं, तो वो बोलेगा भाई साहब मैं तो जो आप बोलोगे वही कर दूंगा, इंडिपेंडेंस हर्ट हो जाएगी, right. So balance must be maintain while framing the rules for removal of the auditor. क्या चीज़ें हैं, क्या फॉर्मेलिटीज़ इन्वॉल्व होती हैं जनरली स्पीकिंग, अगेन ये सारी बातें जनरल है, कंट्री स्पेसिफिक जो है हम लोग यहाँ पे बात नहीं कर रहे हैं। Simple majority at a GM, minimum notice period जाना चाहिए एक, कि भाई ऑडिटर को पता हो कि मुझे निकाल रहे हैं। फिर ऑडिटर के पास एक राइट होता है रिप्रेजेंटेशन सर्कुलेशन, यानी कि ऑडिटर जो है वो अपनी जो जीएम में जिसमें वो रेजोल्यूशन पास होगा उसे निकालने का, वहाँ पे वो एक रिप्रेजेंटेशन दे सकता है कि साहब मैं, मैंने कैसे काम किया एटसेट्रा एटसेट्रा। उसका पूरा एक रूल है कि कैसे वो रिप्रेजेंटेशन दे सकता है, लेकिन उसमें वो बताएगा कि मुझे क्यों निकाला जा रहा है एटसेट्रा, यानी कि उसको एक अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दी जाए, वो लोगों के सामने जाके बोल पाए। Then statement of circumstance to the company and the regulator. तो ऑडिटर को जब निकाला जाएगा तो वो स्टेटमेंट ऑफ सर्कमस्टेंसेस कंपनी के पास भी जाने चाहिए और साथ साथ में रेगुलेटर्स के पास भी जो है वो जाने चाहिए, शेयर होल्डर्स के पास भी जाने चाहिए और आपके रेगुलेटर्स के पास भी जाने चाहिए। Then resigning of auditor, written resignation होना चाहिए, सरकम ऑफ रेजिग्नेशन मेंशन होना चाहिए। अब बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर ऑडिटर को रिजा-, अगर ऑडिटर रिजाइन कर रहा है या उसे रिमूव किया जा रहा है before the end of their term, तो उसने ACCA को ज़रूर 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 नोटिफाई करना है। और देखिए ये बात आपको पता होनी चाहिए कि जब नया ऑडिटर आता है तो वो पुराने ऑडिटर से, जब नया ऑडिटर आता है तो वो पुराने ऑडिटर से एक क्लियरेंस लेता है। तो यहाँ पे ये भी एक उसका रेजिग्नेशन ऑफ ऑडिटर का पॉइंट है कि भाई उसे जल्दी से जल्दी जो रिक्वेस्ट वो क्लियरेंस आई है नए ऑडिटर से, इनकमिंग ऑडिटर से, उसके साथ डील कर लेना चाहिए। Then rights of auditor, again very important topic. तो सबसे पहले वो बुक्स और रिकॉर्ड्स को एक्सेस कर सकता है, इन्फॉर्मेशन एंड एक्सप्लेनेशन मांग सकता है, जीएम का नोटिस आएगा, बोर्ड मीटिंग का नहीं, याद रखिएगा एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, बोर्ड मीटिंग का नोटिस नहीं आएगा ऑडिटर को बाबू, जीएम जनरल मीटिंग का नोटिस जो है वो आना चाहिए। देन जीएम में उसके पास बोलने का राइट है, राइट टू बी हर्ड मतलब लोग उसे सुने, तो बोलने का राइट है उसके पास only on the matters concerning him as a auditor, and साथ साथ में जो भी रेजोल्यूशंस पास हुए किसी भी मीटिंग में उन्हें रिसीव करने का भी राइट है ऑडिटर के पास। देन रेजिग्नेशन रिमूवल पे क्या राइट है, राइट ऑफ रिप्रेजेंटेशन। मैंने आपको बताया कि भाई साहब ऑडिटर जो एक रिप्रेजेंटेशन सर्कुलेट करवा सकता है अपनी रेजिग्नेशन को लेके। Right to be heard at GM, जिस जीएम में उसे निकाला जा रहा है वहाँ पे भी उसके पास बोलने का अधिकार है। Request a GM to explain the circumstance of the resignation, तो वो जीएम भी बुलवा सकता है, जनरल मीटिंग भी बुलवा सकता है अपने सर्कमस्टांसेस को एक्सप्लेन करने के लिए। Duties of the auditor, audit the financial statement and give opinion, ये तो सर्वोपरि उसकी ड्यूटी है भाई, उसका काम ही यही है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट को एग्जामिन करना और अपना ओपिनियन देना। एंड और भी एडिशनल रिपोर्टिंग रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो सकती हैं as per the local national laws and regulation. तो अगर आप बात करेंगे, देखिए मैं आपको किसी कंट्री के बारे में अगर बता रहा हूँ तो वो सिर्फ नॉलेज पर्पस के लिए बता रहा हूँ। अगर आप इंडिया की बात करेंगे तो इंडिया की कंपनीज एक्ट में एक सेक्शन है 143, 143 सबसेक्शन 3, तो वहाँ पे कुछ रिक्वायरमेंट्स है कि ऑडिटर को रिपोर्ट करना है इन पे, वो एडिशनल रिक्वायरमेंट्स है imposed by the local national law and regulation, तो वो भी ऑडिटर की ड्यूटी बन जाती है।
देन इस चैप्टर के दूसरे पड़ाव पे आते हैं, इंटरनेशनल बॉडीज एंड रेगुलेशन। तो हमारे पास एक इंटरनेशनल बॉडी है आईफैक, इफैक जो भी आप बोलना चाहते हैं, इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ अकाउंटेंट्स। फिर इसके दो बोर्ड्स हैं, I A A S B, I E S B A. I A A S B major काम क्या करता है, international auditing and assurance standard board है, तो ये सारे ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स जो है वो सेट करता है, international auditing and assurance standards set करता है। फिर आई ई एस बी ए क्या है, international ethics standard board for accountants, जो कोड ऑफ एथिक्स है या एथिक्स के बारे में कुछ भी होगा तो वो इस बात से आने वाला है। लीजिए, आईफैक एक ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन है। आईफैक का काम क्या है कि पब्लिक का कॉन्फिडेंस बढ़ाएँ अकाउंटिंग और ऑडिटिंग के प्रोफेशन में। आईफैक इसके लिए स्टैंडर्ड इशू करता है, आईफैक इसके लिए जो है हार्मोनाइजेशन बनाता है, ये सारी चीज़ें करते रहते हैं। बेसिकली आईफैक है क्या, local national accounting and auditing bodies का एक ग्रुप है। जैसे कि इंडिया की बात करूं या यूके की बात करूं तो यहाँ के जो रेगुलेटर्स हैं ये सब इसका, इसके मेंबर्स हैं। आईफैक एक ग्रुप है जिसमें बहुत सारे नेशनल अकाउंटिंग और ऑडिटिंग बॉडीज इन्वॉल्व हैं। Okay, it's like a committee. जैसे कि भाई मान लो सारे ACCA टीचर्स जो पढ़ाते हैं उन्होंने बैठ के, उन्होंने मिलके एक ग्रुप बना लिया, राइट। तो ऐसे ही बहुत सारे जो अकाउंटिंग, नेशनल अकाउंटिंग बॉडीज़ और नेशनल ऑडिटिंग बॉडीज़ हैं उन्होंने मिलकर ग्रुप बनाया आईफैक। इसकी कोई लीगल स्टैंडिंग नहीं है किसी भी कंट्री में, ये बात आपने ध्यान रखनी है, यानी कोई लीगल बॉडी नहीं है, इसकी कही हुई बात किसी कंट्री पे ऐसे इम्पोज नहीं होती है। Then I A A S B, I A S B IFAC का ही international auditing and assurance standard board जो है ये आईफैक का ही बनाई हुई एक सब्सिडरी टाइप है। और इसका क्या काम है, ये करता है जी standards develop. Main goal is to develop standards, international standards of auditing. Okay, अब यहाँ पे जल्दी समझ लीजिए स्टैंडर्ड्स होते क्या हैं। स्टैंडर्ड्स गाइडेंस होती है ऑडिटर के लिए वाइल कंडक्टिंग एन Audit, यानी उसने अपना एक Audit कैसे कंडक्ट करना है, यहाँ पे एन आएगा, उसने अपना एक Audit कैसे कंडक्ट करना है, इससे रिलेटेड गाइडेंस मिलती है आपको आईएसएस से या फिर आपके जो national local standards of auditing होंगे उनको फॉलो करना होता है, वो लीगल रिक्वायरमेंट नहीं होती हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट बात, अगर लोकल लॉ किसी आईएसएस से इनकंसिस्टेंट है तो लोकल लॉ प्रिवेल करेगा, ना कि आईएसए। याद रखिएगा, लोकली भी अगर आपका कोई स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग है और उसके ऊपर कोई लॉ आ गया, कॉर्पोरेट लॉ आ गया, तो कॉर्पोरेट लॉ प्रिवेल करेगा, स्टैंडर्ड प्रिवेल नहीं करेगा। लीजिए अगेन इंपॉर्टेंट पॉइंट, देखिए हर, हर स्टैंडर्ड के अंदर कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं और उनको कैसे अचीव करना है उसके लिए एक्सप्लेनेटरी मटीरियल होता है। ओके, रिक्वायरमेंट्स आपको आपने पढ़ी होंगी मेरे साथ बहुत सारे स्टैंडर्ड में कि एक बेसिकली ऑडिटर को ऐसे सर्कमस्टांस में क्या करना चाहिए, जैसे कि अगर मैनेजमेंट एक्सटर्नल कंफर्मेशन लेने से मना कर रही है तो ऑडिटर को क्या करना चाहिए, तो इसके ऊपर पूरी की पूरी आपको रिक्वायरमेंट बना के दी गई होगी और साथ-साथ में ये कैसे रिक्वायरमेंट को फुलफिल करें उसके लिए गाइडलाइंस भी दी गई होंगी। देखिए, auditor can depart from one or more requirement of ISA to achieve the overall objective of audit. Overall objective क्या था, वही अपना, uh, to obtain reasonable assurance that whether financial statement are free from material misstatement, whether due to fraud or error. And उसके बाद क्या था कि भाई साहब whether financial statement are prepared in all material respect as per applicable financial reporting framework. तो वो ओवरऑल ऑब्जेक्टिव अचीव करने के लिए ऑडिटर हो सकता है कि एक आधे एसए की एक आधी रिक्वायरमेंट को डिपार्ट भी कर जाए, यानी उसे अचीव ना करे अगर उसका ओवरऑल ऑब्जेक्टिव अचीव कर रहा है वो तो। अच्छा, आईएसए में रिक्वायरमेंट और गाइडलाइंस होती हैं in the form of application and other explanatory material जो हेल्प करती हैं ऑडिटर को to fulfil the requirement of the, uh, ISA. अब आईएसए इशू कैसे करते हैं, जरा ध्यान से देखिएगा। आईएएसबी सबसे पहले एक एरिया आइडेंटिफाई करता है, उस एरिया को आइडेंटिफाई करके एक एक्सपोजर ड्राफ्ट बनाता है। एरिया सोचा, उसने सोचा कि यार मुझे लगता है कि इनिशियल Audit एंगेजमेंट्स पे हर ऑडिटर को कंफ्यूजन है, तो इनिशियल Audit एंगेजमेंट्स पे एक, एक स्टैंडर्ड निकाला जाए। फिर एरिया आइडेंटिफाई करने के बाद वो एक्सपोजर ड्राफ्ट बनाएगा, फिर उसके बाद उस पर कमेंट्स लेगा, फिर कोई रिवीजन की जरूरत है रिवीजन करेगा, और फाइनली उसे 2/3 ऑफ द आईएएसबी मेंबर्स अप्रूव करते हैं और फिर वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग बन जाता है। नाउ ये इंटरनेशनल स्टैंडर्ड और नेशनल स्टैंडर्ड के बीच में रिश्ता क्या है, याद रखिएगा ये एक रिवीजन वीडियो है, कहीं आप इसको सब्स्टिट्यूट मान रहे हो फुल फ्लेज स्टडीज़ का, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आइए देखिए, जितने भी आईफैक के मेंबर्स हैं और सारी कंट्रीज, सारी बड़ी कंट्रीज आईफैक की मेंबर्स हैं, वो सब क्या करती हैं, वो आईफैक के आईएएएसबी द्वारा इशू किए गए स्टैंडर्ड को उठाती है और उसे अपने लोकल सिचुएशंस के हिसाब से थोड़ा सा मॉडिफाई कर देती है और अप्लाई कर देती है। In case of conflict, national standards will prevail. Generally, national standards are adopted from ISAs only, with some exclusions and specific inclusion, keeping in mind the local national circumstance of the country. Okay, लीजिए, अगर यूके के रेगुलेटर्स और स्टैंडर्ड सेटर्स की बात करूं तो यूके में है हमारे पास फाइनेंशियल रिपोर्टिंग काउंसिल एफआरसी, ये नेशनल रेगुलेटर है responsible for overseeing the accountancy profession. FRC का एक डिवीजन है Audit and actuarial regulation division, right. ये यूके के स्टैंडर्ड्स डेवलप करता है। कैसे करता होगा? आईएसए से इंस्पायर होकर। ये पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटी में जो ऑडिटर्स हैं उनको मॉनिटर करता है और साथ साथ में, साथ साथ में ओवरसाइट एंड रेगुलेशन रखता है सुपरवाइजरी बॉडीज का, जैसे कि ACCA. तो ये तीन मेन काम है एएआरडी के। एएआरडी किसका एक डिवीजन है? एफआरसी का। तो FRC is financial reporting council, AARD is auditing and audit and actuarial regulation division, और उसका काम ये है, हमारे Audit से जो कंसर्न्ड काम है वो ये बात है कि भैया स्टैंडर्ड्स बनाना, गाइडेंस मटेरियल बनाना, पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटीज़ के ऑडिटर्स को मॉनिटर करना और सुपरवाइजरी बॉडीज़ को भी ओवरसाइट रखना और रेगुलेट करना। फिर एफआरसी की audit and actuarial regulation division में एक आता है Audit and Assurance टीम। ये हमारा लोकल एएएसबी हो गया, auditing and assurance standard board जो था। तो यही, यही है Audit and Assurance टीम। इस डिवीजन की ये टीम है जो आईएसएस उठाती है और उसे यूके के हिसाब से स्टैंडर्ड्स में कन्वर्ट कर देती है। ये अपने स्टैंडर्ड्स बना सकती है जो यूके में फॉलो करने होंगे। एथिकल स्टैंडर्ड्स भी जो है यही टीम बनाती है और ऑब्वियसली वो किससे फॉलो करती है, जो हमारे आइसबा international ethic, ethics standard board for accountants ने जो एथिक के कोड ऑफ कंडक्ट वगैरह इशू कर रखे हैं, उससे इंस्पायर होकर एफआरसी की एएआरडी की Audit and Assurance टीम जो है वो स्टैंडर्ड्स भी आप लोगों के लिए बना देती है। अच्छा जी, देन एक और टीम है हमारे पास, audit quality review team, A Q R team. तो हमारे पास देखिए एफ आर सी आया, एफ आर सी में ए ए आर डी आया, और ए ए आर डी में एक टीम हमारी Audit and Assurance टीम है और एक टीम हमारे लिए जो ज़रूरी है वो है Audit क्वालिटी टीम। इनका काम है quality of work of public interest and quality of work of auditors of public interest entities पे ध्यान रखना, यानी जो बड़ी कंपनी के ऑडिटर्स हैं उनके काम में क्वालिटी है या नहीं है, इस पर ध्यान रखना, राइट। और साथ साथ में देखना कि भाई ये जो ऑडिटर्स हैं जो पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटी का Audit कर रहे हैं, क्या ये ऑडिटिंग स्टैंडर्ड, एथिकल स्टैंडर्ड और क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को फॉलो कर भी रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। लीजिए, यूके में ऐसा कहा जा रहा है कि एक नई रेगुलेटरी अथॉरिटी आ सकती है जिसका नाम होगा A R G A, audit reporting and governance authority. ये जल्दी से एक रेगुलेटर आ सकता है। क्यों? क्योंकि एफ आर सी के लिए माना जा रहा है कि इंडिपेंडेंस की एफ आर सी में कमी है। क्यों कमी है? एफ आर सी जो है बेसिकली खुद को ही रेगुलेट कर रहा है। खुद को कोई कैसे रेगुलेट कर सकता है? मान लीजिए कि भाई साहब मैं, मैं हूँ और मैं अपने को आपको ही रेगुलेट करूँ कि मैं ढंग से काम कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ। तो ये तो ऑडिटर का बेसिक कॉन्सेप्ट है, ऑडिटिंग का बेसिक कॉन्सेप्ट है इंडिपेंडेंस, तो ऑब्वियसली रेगुलेटर पे तो एप्लीकेबल होना ही चाहिए। Basically F R C is very close with the firms जिनको उसे रेगुलेट करना है, और जब किसी के साथ क्लोज होते हैं तो इंडिपेंडेंस नहीं होती है। आइए now coming to professional body, जैसे कि आपका ACCA एक प्रोफेशनल बॉडी है, ये आपके नेशनल रेगुलेटर की ओवरसाइट में काम करते हैं। ये भी क्वालिटी रिव्यूज़ जो हैं वो करते हैं अपने मेंबर्स का, अपने मेंबर फर्म्स का, देखते हैं कि वो प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स फॉलो कर रहे हैं या नहीं। अब, अ, ये लोग, अ, in the profession of accounting और ऑडिटिंग कैसे जो है वो, अ, क्वालिटी को प्रमोट करते हैं। सबसे पहले आप इन बॉडीज़ के मेंबर तभी बन सकते हैं जब आप इनके एग्जाम्स क्वालिफाई करें। याद रखिएगा, एग्जाम्स क्वालिफाई करने के लिए कोई मिनिमम या मैक्सिमम टाइम लिमिट नहीं है। कोई दो साल में भी कर सकता है, कोई तीन साल में भी कर सकता है, कोई दस साल में भी कर सकता है। देन साथ साथ में ये मेक श्योर करते हैं कि जो इनके मेंबर्स हैं ये मेक श्योर भी करते हैं और उनको सपोर्ट भी करते हैं कि इनके मेंबर्स प्रोफेशनल और एथिकल वैल्यूज़ के साथ काम कर रहे हैं। देन उसके बाद ये कभी-कभी गवर्नमेंट को भी टेक्निकल एक्सपर्टीज देते हैं on, on what, accounting and business. तो ये बेसिकली रोल है ACCA जैसे इंस्टीट्यूट्स का। हाँ जी, किन का? ACCA जैसे इंस्टीट्यूट्स का। आइए अब चलते हैं जल्दी से और देखते हैं प्रोफेशनल बॉडीज़, इनके आप मेंबर कैसे बन सकते हैं। एग्जाम दीजिए, कोई पीरियड डिसाइडेड नहीं है। प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस जनरली तीन साल का होता है, और फिर एथिकल असेसमेंट कंप्लीट कीजिए, आप इन प्रोफेशनल बॉडीज़ के मेंबर जो है फिर बन जाएंगे। आइए देन मेंबरशिप मेंटेन कैसे करनी है, तो आपने अपनी प्रोफेशनल डेवलपमेंट को कंटिन्यू रखना है। इनके सेमिनार्स होते हैं, इनके, अ, फेस टू फेस वर्कशॉप्स होते हैं, वो सब आपने अटेंड करना है, नई नई चीज़ें आपने पढ़नी है, नई नए पेपर्स आपने पढ़ने हैं, तो आपको डेमोन्स्ट्रेट करना पड़ेगा, देखो जी ऐसा नहीं कि मैंने एक बार क्वालिफाई कर लिया तो मैं चुप बैठा हूँ, मैं अपनी प्रोफेशनल डेवलपमेंट को कंटिन्यू कर रहा हूँ। और साथ साथ में जो इनका कोड ऑफ एथिक्स होता है और, अ, वो आपने फॉलो करना है और प्रोफेशनल मैनर में बिहेव करना है, राइट। अब ज़रा ध्यान से देखिए, अगर आप ऐसा नहीं करते तो आपके अगेंस्ट डिसिप्लिनरी एक्शंस हो सकते हैं, यानी ACCA आपके ऊपर फाइन लगा सकता है, रेप्रीमांड यानी डांट लगा सकता है और आपको मेंबरशिप से सस्पेंड कर सकता है टेम्प्रेरी पीरियड के लिए, या वो कंप्लीटली जो है बाहर निकाल सकता है ACCA से, परमानेंटली आपकी मेंबरशिप कैंसिल कर सकता है। जनरली स्पीकिंग ACCA इनको खुद इंटरनली हैंडल करती है, लेकिन अगर सीरियसनेस ज़्यादा है यानी कि पब्लिक इंटरेस्ट इश्यूज हैं तो ये रेगुलेटर्स को भी रेफर किए जा सकते हैं सीरियस केसेस के अंदर, और आपको यानी कि मेंबर्स जिन्होंने गड़बड़ की होगी उनको बहुत ज़्यादा आ, कुछ झेलना पड़ सकता है as far as their profession is concern, right. लीजिए, तो आपको मेंटेन कैसे रखनी मेंबरशिप, आपने प्रोफेशनल डेवलपमेंट जो है अपनी करते रहनी है, साथ साथ में आपने कोड ऑफ कंडक्ट और आपके जो एथिक्स हैं उनसे उनके साथ आपने अधेयर करना है, प्रोफेशनल बिहेवियर रखना है। अगर आप नहीं करते हैं तो आपके अगेंस्ट डिसिप्लिनरी एक्शन लिया जा सकता है, which is fine, reprimand, suspension और withdrawal of membership, right. Generally speaking ये मैटर्स जो हैं इंटरनली हैंडल किए जाते हैं, लेकिन डिपेंडिंग अपॉन द सीरियसनेस ये रेगुलेटर्स को भी रेफर किए जा सकते हैं। डन। चलिए जी, तो ये थी हमारी रिवीजन, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी। देखिए बेटा, अगर ACCA में स्किल लेवल में डबल ए में पास होना है, जो कि one of the toughest paper है पूरे ACCA में, मैं इवन प्रोफेशनल लेवल की बात करूँ तो उससे भी कंपेयर करेंगे, one of the toughest paper है। क्यों? क्योंकि सेक्शन बी सर आपके लिए सत्तर नंबर का ऑब्जेक्टिव टाइप नहीं है, वो आपको लिखने हैं वहाँ पे आंसर्स। तो सबसे पहले आपकी सब्जेक्ट पे कमांड होनी चाहिए, दूसरा आपको राइटिंग प्रैक्टिस बहुत अच्छी होनी चाहिए, क्वेश्चन सॉल्व कीजिए बैठ के, जितने क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उतना आप आगे बढ़ेंगे। ठीक है जी, चलिए, all the best, bye bye, God bless you, take care.